तो हाँ जी दोस्तों, आज दिन है संडे और संडे का टाइम बज रहा है अभी दस मिनट, दस बज के नौ मिनट। और जैसा कि हमने कहीं जाने के लिए एक बहुत बड़ा मतलब प्लान जो था किया हुआ था, प्लान क्या मतलब हमने इतना मतलब तैयारियाँ करके रखी हुई थी, पंद्रह हज़ार की तो हमने शॉपिंग ही कर ली थी। और मैंने आपके साथ ये बात भी शेयर नहीं की थी। एक्चुअली हमने आ, मतलब हम सभी फैमिली जो थी वो manimahesh जा रहे थे। आज मैं मतलब एक्सपोज कर ही देती हूँ, ठीक है। तो इसके चलते जो था हमने बहुत शॉपिंग की थी, क्योंकि वैसे तो हम मैं मतलब चंबा की रहने वाली हूँ, घर चंबा में है, लेकिन मैं कभी भी चंबा में नहीं गई, क्योंकि मेरा स्टार्टिंग से लेकर जब तक शादी हुई, इक्कीस साल में मेरी शादी हुई है, तो तब तक बस पढ़ाई में टाइम हो गया, स्कूल कॉलेज शादी हो गई, फिर परिवार में फंस गए। तो मतलब ऐसा भी था, मैं एक बार गई थी वोट डालने, उसके बाद जहाँ मतलब मैंने गई थी, रात को गई, दूसरे दिन वापस आ गए थे। ऐसे ही फिर इन्होंने बोला कि बात हो रही थी कुछ, जैसे ताया जी के वो दिन बार चल रहे थे ना, ताऊ जी के, तो वहाँ पे मेरी सिस्टर ने बात की कि ऐसे ऐसे हम जा रहे हैं यार। तो फिर मैं भी घर में आई तो मैंने इनसे बोला कि दीदी ऐसे ऐसे बोले, इन्होंने भी बोला बोला अच्छा बहुत अच्छी बात है। इन्होंने उस टाइम नहीं बोला कि मतलब हम भी मतलब सोचते हैं इसके बारे में। फिर उन्होंने सडनली बोला कि पहले मतलब कुछ नहीं बोला, फिर उन्होंने बोला कि ऐसा करते हैं हम भी जाके आते हैं, क्योंकि इस बार जो था आ, होता है जैसे, मुझे नहीं पता आप मानते हो कि नहीं मानते हैं, तीर्थ यात्रा मतलब करना हम दोनों के लिए अच्छा था। तो हमने पूरा मतलब कर लिया। हमने मंगलवार को इतनी शॉपिंग की, खाना भी हमने बाहर ही खाया बाज़ार में, बच्चों के लिए हम पैक करके ले आए। और हमने निकलना था शनिवार को मॉर्निंग के टाइम में, पूरा मतलब गाड़ी में तेल भरवा के, धुलवा के, पूरे बैग पैकिंग करके, साथ में मैंने अपने भाई के बेटे को भी बुला लिया कि साथ में आप भी चलो, तो उस बच्चे को भी बुला लिया, वो भी आ गया था। लेकिन सडनली बात ऐसी हो गई कि मतलब हमें अपना प्लान जो है cancal करना पड़ा। cancal ही समझो, डिले भी क्यों बोलना, cancal ही करना पड़ा, क्योंकि ये फैसला एक ऐसा था, वहाँ पे ऐसा बोला जैसे हम आ, जैसे जो हमारे भगवान शिव शंकर जो है वो तो मतलब खैर वो तो भगवान की, भगवान ही बोलते हैं कि कोई मेरे दरबार में आए ना आए, तो मतलब हमारे बिहान में ऐसा होता है कि मतलब बिहान की लड़कियाँ जो है ना वो manimahesh जैसे जहाँ पे हम नहाएँगे पहले, ब्रह्माणी माता आती है, वहाँ पे लड़कियाँ तो नहाने, लेकिन वहाँ पे सिर्फ वहाँ पे जोड़ा, शादी का जोड़ा जो होता है, जैसे पति पत्नी वही जा सकते हैं, लड़कियाँ नहीं जा सकती हैं। मैं अपनी मतलब इसकी बात कर रही हूँ, जैसे मैं गद्दी जाति से बिलोंग करती हूँ, मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो हमारे में ये मतलब ये रिवाज है कि लड़कियाँ कुंवारी जो वहाँ पे नहीं जाती हैं। जब हमने चाचा ससुर को फ़ोन किया, क्योंकि इसके चलते फिर हम अपने माता के पास, कुलज के पास भी जाएंगे वहाँ पे, तो हमने सोचा था सैटरडे को निकलेंगे और स्टे, नाइट स्टे उसी दिन मतलब ब्रह्माणी माता में नहा के आएंगे। भरमौर में मतलब हम जैसे होटल बुक करेंगे वहीं पे रुकेंगे और संडे मॉर्निंग को हम निकल जाएंगे manimahesh में। शाम को पहुंच जाएंगे वहाँ पे टेंट में नाइट स्टे, और मंडे को फिर हम मतलब अपना नहा वहाँ पे नहाएंगे और भगवान शिव शंकर की मणि के दर्शन करेंगे और निकल आएंगे। उसके बाद हम जो है मतलब अपने घर निकलेंगे ऊपर ही चंबा में। सीन ऐसा बन गया कि मतलब वो वो बोलने लगे कि आ जाओ आप और लड़की को हमारे घर में छोड़ जाना, अब चले जाना। तो फिर मतलब मुझे ना मतलब पता नहीं क्यों मतलब ये लगा कि नहीं, क्योंकि बच्चे पूरे इतने, क्योंकि बड़ों से ज़्यादा बच्चों को घूमने फिरने का बहुत शौक़ होता है। अभी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना कि मैंने मतलब फिर पूरू लगी बोलने कि मम्मी पापा आप जाओ, प्रिशु को भी ले जाओ, मैं घर में अकेली रह लूँगी। लेकिन पता क्या, पाँच मिनट के लिए मैं बिल्कुल चुप हो गई। फिर मैंने सोचा देखो हमने बैग अपने पैक करके, क्योंकि मैंने पूरी अपना जो बैग था पैक कर लिया था, फ्रूट्स लेके, दवाइयों को लेके, क्योंकि अब तो हर जगह में मेडिकल कैंप की सुविधा हो रखी है वहाँ पे। तो फिर भी मैंने मैंने बोला चलो यहाँ से चंबा तक जाएंगे तो अपना सब कुछ लिया, सामान अच्छा रहता है। मैंने सब्जी भी ले आई थी, फ्रूट्स भी। मैं बाहर का खाना बहुत कम खाती हूँ, तो मैंने इनको बोला कि आप खा लेना, मैं अपना एक टिफ़िन अलग से पैक कर लूँगी। और क्योंकि मैं जैसे हम सैटरडे को निकलेंगे तो नाश्ता तो मैं घर से ही करके जाती, दोपहर का मैं टिफ़िन ले जाती और शाम को तो फिर चलो वो तो खाना ही पड़ना था। तो मतलब फिर मैंने सोचा जैसे हम निकल जाएंगे तो इस बच्चे के मन में क्या आएगा, ये सोचेंगे कि मम्मी पापा चले गए और फिर इसका बैग भी पैक था। तो मतलब ना मेरे दिल में ऐसा उस टाइम एक मन किया जाऊं, एक मन किया ना जाऊं। तो फिर मैंने ऐसा फैसला लिया कि नहीं यार, बच्चों के लिए हम इतना कर रहे हैं, बच्चों के लिए हमने ये सोचा। तो फिर मैंने इसके चलते इनको बोला कि नहीं हम दोनों नहीं जाएंगे। फिर मतलब ये बात करते हुए ना मेरे मतलब ऐसे मुझे इतनी फील हो रही है कि मैं <laughs> ज़ोर ज़ोर से रोऊं। ये बोलती रही पूरी मम्मी आप चले जाओ। अब मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना क्या मैंने फैसला ये जो मतलब अपनी बेटी पूरू के लिए लिया वे सही लिया या गलत लिया। मुझे मतलब मतलब सही नहीं लगा कि मैं अपनी बेटी को मतलब यहाँ पे छोड़ जाऊँ। खैर पीछे आदमी थे थे घर में, लेकिन आ, इसने भी तो कुछ सोचा ही होगा क्योंकि इसने शॉपिंग की थी, इसने दो हज़ार की तो शॉपिंग की थी, चप्पल आ, साथ में शूज़, कपड़े, ट्रैकिंग बैग, बहुत कुछ लेके रखा था। फिर मैंने बोला नहीं जाएंगे, लेकिन बाकी यही था, मतलब डिले करना पड़ा मुझे, यही कारण था। बाकी तो हमारा, मैंने बोला <laughs> मैं सच में इस बारे में मैंने फिर फ्रेंड्स थे, मैंने उनको भी बता दिया था कि मैं कुछ दिन वीडियो नहीं देख पाऊँगी। भरमौर तक तो सिग्नल होता है, उसके बाद सिग्नल नहीं होता है, नॉट रीचेबल आता है। I think Airtel या बी एस एन एल की फ़ोन ही वहाँ पे चलते हैं, तो जियो का तो होगा नहीं वहाँ पे। तो आज मैं बैठे बैठे ही आपके साथ ना मतलब अपनी दिल की जो बात है सच में शेयर कर रही हूँ। कल को तो, कल जैसे सैटरडे था, क्योंकि कल को तो हमें, कल जैसे हम इस टाइम हम निकल गए होते थे, इस टाइम शायद हम भी रास्ते में चले होते। तो ये सब ये था, शायद हमें भगवान शिव शंकर की मर्ज़ी नहीं थी कि शायद हम आए, हो सकता है ऐसा। और लड़कियां वहाँ पे इसलिए नहीं जाती हैं क्योंकि आ, जैसे भगवान शिव शंकर जो है ना, आ, इनका पुराना मतलब जो जैसे ये झील हम बोलते हैं डल, वो था एक क्यूर नाम के एक गांव में, वहाँ पे मेरे मायके हैं। और मतलब मेरे मायके भी क्यूर में है। आ, अभी तो वहाँ मतलब भगवान शिव शंकर रहा करते थे, तो ये तपस्या में लीन हुआ करते। तो वहाँ के औरतें क्या करती ना, सुबह चरखा लेके वहाँ पे ऊन को मतलब गड़ गड़ करके बनाने के लिए बैठ जाया करती थी चार बजे। हम होता है अब तो बहुत से मतलब अभी चेंज हो चुके हैं, बुरा मत मानना मेरी बात को मतलब, लेकिन मैं अपनी जो है मतलब अपना एक कल्चर के बारे में बात कर रही हूँ। अब भी करती हैं औरतें ऐसा काम। फिर कपड़े धो के वहाँ पे कपड़े धोने लग पड़ती थी, जाड़ी जो लिया होता ना डंडा, उसके साथ धोने लग पड़ती थी। तो भगवान शिव शंकर वहाँ से कि ये तो मेरी तपस्या को भंग कर रहे हैं, वहाँ से उठकर फिर manimahesh में गए हैं। तो बोलते हैं कि भगवान शिव शंकर और जो ये भरमाणी माता है ना, भराणी, ये दोनों भाई बहन हैं। तो इनमें कुछ पता नहीं हुआ था, तो ये बोलते हैं कि सबसे पहले श्रद्धालु जो आएंगे पहले तेरे मतलब मंदिर में आएंगे, वहाँ पे नहाएंगे, माथा टेकेंगे, फिर उसके बाद मेरे पास आएंगे। इनकी बीच में मैं फ्री होकर आपको स्टोरी सुनाऊंगी कि क्या स्टोरी थी, वो आप कमेंट बॉक्स में बताना मेरे को। और कहाँ पे पहुँची थी मैं, भूल गई मैं अब। तो फिर कुछ लोगों ने हमें बोला कि प्लान क्यों आपने चेंज कर दिया, आप चले जाओ भरमौर में, चौरासी मंदिर है, वहाँ बच्चों को घुमा के ले आओ, और तैयारी में अपने गांव में जाके वहाँ पे रहो, फलाना करो ढिमका करो, ऐसा करो। लेकिन मैं, मेरा मतलब माइंड बिल्कुल शून्य हो गया था, मैंने बिल्कुल अपना प्लान, लेकिन कल मैंने मतलब मेरा दिमाग जो था ना सही नहीं था, सच बात बोलूँ तो इतना दुख हो रहा था मेरे को।
कि क्या बताऊँ। चलो, देखते हैं अब क्या और क्या नहीं बनता है। फिर जैसे ही मैंने कल जो किया, सारे बैग जो थे अनपैक किए। कपड़े जैसे जैसे खोलती गई, वैसे वैसे मतलब मुझे इतना रोना आया और मैंने मतलब कल कुछ भी नहीं किया। और बस यही सोच दिमाग मेरा इतना मतलब थक गया था सोच सोच के, सिर में दर्द भी हो रही थी, कुछ नहीं कल मैं सोई रही। फिर जितने मेरे फ्रेंड थे मैंने सबको मैसेज छोड़ दिया कि ऐसा ना समझे कि वो मतलब चली गई है और होता ही है, टेंशन करते ही हैं फ्रेंड। तो मैंने उनको भी मैसेज छोड़ दिया, यही कारण था। और फिर जब हमने चाचा जी को पूछा कि क्यों नहीं जाती तो वो बोलते हैं कि जैसे जैसे पार्वती की हम जो शादी करवाते हैं तो हमारे पीछे पूर्वजों में ऐसी बातें होती आई हैं कि जो कुंवारी कन्या होती है ना लड़कियाँ, वो वहाँ मंदिर में लेके नहीं जाते हैं क्योंकि शादी के जोड़े में ही जाती हैं। खैर अब तो जो रीति रिवाजों को कोई पूर्वजों की रीति रिवाजों को कोई मानता है कोई नहीं मानता है, लेकिन हमारे में होता है कि लड़कियाँ नहीं जाती। और मुझे इस बात का बिल्कुल भी सच में बोलूँ तो पता नहीं था, क्योंकि अब तो हम यहाँ के रहने वाले हैं, ऊपर चंबा में ये बहुत मान्यता है और हम भी मान्यता चंबा में ही आ, मतलब हमारे घर थे पहले। खैर अब तो हम जाते फिरते हैं, ऐसे घूमने फिरने के लिए जाते हैं। फिर वहाँ पे जो जाना था अगर हम ले भी जाते, पता नहीं होता तो चलो ले भी जाते, तो वो मतलब एक बात बोलो तो वो अपना मतलब मनमानी करने का काम था। इसलिए मैंने ये अपना फैसला जो है ना हमने चेंज कर दिया, डिसीज़न ही चेंज कर दिया हमने। बाकी अभी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना कि मैंने ये फैसला लेके अच्छा किया या बुरा किया, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करना। और वीडियो को बनाने को तो मेरा बिल्कुल मन ही नहीं था, आप सब देख ही रहे हो कि पता वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, लोग देखते नहीं हैं। और इसी कारण से आप मेरे व्लॉग को चार चार पाँच पाँच दिन, ये तो मतलब मैं अपने मन का एक बहुत ज़्यादा बोझ था, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बाकी अभी वीडियो को आप देखना, फिर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना ये फैसला लेके मैंने अच्छा किया या बुरा किया, वो अभी आप ही बताना। आज के लिए बस इतना ही।